हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ chemistry ncert जैव अणु में आज का महत्वपूर्ण टॉपिक है विटामिन से संबंधित। क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाते हैं, यहाँ से कई प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे प्यारे भाइयों। जरूरी नहीं है कि आपके पास यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए या कि तीन नंबर में आए या कि चार नंबर में आए, किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऑब्जेक्टिव भी, दो नंबर भी, तीन नंबर भी, चार नंबर भी। जैसे ऑब्जेक्टिव कैसे पूछा जाएगा कि विटामिन ए के कमी से होने वाली रोग जैसे रतौंधी होता है, विटामिन आपके पास सी है, इससे कमी से होने वाली रोग स्कर्वी है। इस प्रकार ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन पूछ देगा दो नंबर में विटामिन किसे कहते हैं, वसा में विलेय और जल में विलेय विटामिन के नाम लिखिए। या कि चार नंबर पूछेगा विटामिन किसे कहते हैं, विटामिन के प्रकार और इससे होने वाली रोग यानी इसके कमी से होने वाली रोग को लिखिए। ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे तो पूरा विधिवत समझना है। तो सबसे पहले आपको समझना विटामिन, विटामिन भी होता है यानी कई सारे विटामिन, इसलिए विटामिन बोला जाता है। विटामिन मतलब एक विटामिन, समझ रहे हैं ना। तो ऐसे कार्बनिक यौगिक जिनकी हमारे शरीर अर्थात हमारे भोजन में सूक्ष्म मात्रा की आवश्यकता होती है, परंतु इनकी कमी के कारण विशेष रोग उत्पन्न हो जाते हैं, विटामिन कहलाते हैं। क्लियर? तो कुछ ऐसे कार्बनिक पदार्थ होते हैं या कार्बनिक यौगिक होते हैं जो हमारे भोजन में सूक्ष्म मात्रा की आवश्यकता, कहने का मतलब जो हम भोजन ग्रहण करते हैं उसमें अल्प मात्रा में इनकी आवश्यकता होती है, जो कि हमारे शरीर के लिए उपयोगी होता है। यदि स्टूडेंट इनकी कमी हो जाए तो हमारे शरीर में विशेष प्रकार का रोग उत्पन्न हो जाता है, जिसे हम विटामिन कहते हैं। मतलब इस प्रकार के कार्बनिक यौगिक को हम विटामिन कहते हैं। इसका कोई डीपली डेफिनेशन नहीं है, एक समझने योग्य डेफिनेशन है कि एक विटामिन जो होते हैं कार्बनिक यौगिक है जो हमारे शरीर में है ना विभिन्न प्रकार की क्रियाओं के लिए उपयोगी होते हैं। इनकी कमी से हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। इतना जानना जरूरी है। विटामिन का जो वर्गीकरण है विलेयता के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, एक तो वसा में विलेय विटामिन और एक तो जल में विलेय विटामिन। मतलब ऐसे कौन-कौन से विटामिन जो वसा में विलेय हैं वो हैं ए डी ई के, ए डी ई के, और जल में विटामिन जो है विलेय हैं वो है बी और सी। ठीक है, तो इनको आपको ऑब्जेक्टिव टाइप में है ना आ, क्लियर करने के लिए याद रखना है कि वसा में कौन-कौन से विलेय हैं तो ए डी ई के, जल में विलेय हैं तो बी और सी। अच्छा, बी और सी यदि आप याद कर लिए तो ए डी ई के ऑटोमेटिक याद रहेगा। जल में विलेय बी सी याद कर लेना, ठीक है ना, बी सी जल में विलेय है। ठीक, तो ये दो प्रकार के हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि ऐसे विटामिन जो वसा या तेल में विलेय होते हैं वो कौन-कौन से विटामिन है, ए डी ई और के, और जो जल में विलेय, विलेय होते हैं स्टूडेंट वो बी और सी है। इसके बाद चर्चा करते हैं कि विटामिन कौन-कौन से विटामिन हैं और इनके स्रोत कौन-कौन से हैं, जिनको आपको अच्छे समझना है सभी विटामिन और कौन-कौन से रोग होते हैं। इनमें मुख्य रूप से आपको क्या-क्या तैयार करना है कि विटामिन का नाम, उनका, अ, साइंटिफिक नाम यानी वैज्ञानिक नाम जिसे बोलते हैं, साथ में स्टूडेंट कमी से होने वाले रोग। यहां से ऑब्जेक्टिव टाइप अक्सर पूछा जाता है।
तो चलिए देख लेते हैं। पहला नंबर है आपका विटामिन ए। विटामिन ए का जो वैज्ञानिक नाम है वो रेटिनॉल है, ठीक है। इसका स्रोत जो स्टूडेंट कौन कौन सा है, तो गाजर है, मक्खन है, दूध, मछली का लीवर, लीवर का तेल है। इसकी कमी से होने वाला रोग जो है रतौंधी, मतलब रात में दिखाई न देना, कॉर्निया का कठोर हो जाना, ये कमी से होने वाले रोग हैं। किस कमी से? विटामिन ए की कमी से। विटामिन ए का नाम रेटिनॉल है। अब इसका रासायनिक सूत्र सी ट्वेंटी एच थर्टी ओ, जरूरी नहीं कि रासायनिक सूत्र याद करें आप, लेकिन आपको इसका वैज्ञानिक नाम याद करना पड़ेगा। विटामिन ए का वैज्ञानिक नाम जो है रेटिनॉल है। ये कहाँ से मुख्य रूप से प्राप्त होते हैं, तो गाजर, मक्खन, दूध, है ना, मछली के लीवर का तेल, कमी से होने वाला रोग रतौंधी। दूसरा है vitamin B one thiamine. Formula याद करने की आवश्यकता नहीं है, कभी नहीं पूछा जाता। हरी सब्जियां, ईस्ट, दालें, दूध आदि से ये प्राप्त होता है। अक्सर आप देखेंगे दूध तो हर जगह आप देखेंगे, विटामिन सी के अलावा दूध, दही, अंडे, ये हमेशा बिल्कुल आप लोगों को खाना ही खाना चाहिए। दूध बिल्कुल कंपलसरी है, दूध तो सबको सेवन करना चाहिए क्योंकि शुद्ध शाकाहारी है। ऐसे कुछ होंगे जो मांस का प्रयोग नहीं करते होंगे, है ना, अंडे का भी प्रयोग नहीं करते होंगे, तो ऐसे लोग दूध सबसे ज़्यादा सेवन करें, हरी सब्जियां, क्योंकि यहीं से सबसे ज़्यादा विटामिन प्राप्त होता है। यदि विटामिन बी वन की कमी होगी तो भूख नहीं लगेगा, है ना, और शारीरिक वृद्धि जो है रुकावट हो जाएगी, यानी शारीरिक वृद्धि में रुकावट आ जाएगी, यानी आप छोटे ही रह जाएंगे, बौनापन जिसे बोलते हैं। चलिए आगे देखते हैं student, B three sorry B two riboflavin. क्या है? राइबोफ्लेविन, दूध, अंडे का सफेद भाग, लीवर, किडनी। अब देखिए भैया दूध मैंने कहा ना कंपलसरी है। इससे क्या होता है रोग? मुख तथा ओंठों का फटना, यानी मुख में जो ओठ होते हैं मुख में फटना हो, जो जीभ, जैसे जीभ में दरार आ जाती है, कभी कभी ओंठ में दरार आ जाती है, इसका कमी है विटामिन बी टू की कमी, है ना। त्वचा में जलन, यानी शरीर में थोड़ा बहुत जलने लगता है शरीर हमारा, पैर जलने लगता है कभी कभी आप देखते होंगे। तो इसमें आपको क्या खाना चाहिए? ज़्यादा से ज़्यादा अंडे का सफ़ेद भाग, है ना, दूध, दूध सब्जियां सबसे ज़्यादा कंपलसरी है, ठीक है। Vitamin B six pyridoxine, yeast, दूध, अंडे, दालें। देखिए अंडे दूध फिर से वही आ गया, दाल चना, इससे मिर्गी है ना, अचानक चक्कर आ जाना, जैसे आप कहीं पे खेल रहे हैं, कूद रहे हैं या काम कर रहे हैं, अचानक आपका आ, मतलब मस्तिष्क है घूम गया और आप बेहोश हो गए, तो ये जो रोग होता है मिर्गी होता है। एक एक घंटे, आधे आधे घंटे तक आपको होश ही नहीं आती है। पानी में कई लोग ऐसे होते हैं कि यदि मिर्गी आ गया है तो मतलब उनका जीवन भी समाप्त हो जाता है, यानी वो मृत्यु हो जाता है उनका। तो आप लोग इससे भगवान करे ऐसा रोग किसी को ना हो, क्योंकि मेरे प्रत्यक्ष में प्रमाण में अपने सामने देख चुका हूँ कि मिर्गी के रोग से, मिर्गी में क्या होता है स्टूडेंट, अचानक आप है ना अचानक गिर जाएंगे, कुछ समझ में नहीं आएगा आपको कि क्या हो रहा है। आप चाहे पानी में हो, आग में हो, कुआं, नदी, तालाब, कहीं भी होंगे, आप गिर जाएंगे। और ऐसा कई एटमॉस्फेयर होता है कि वहाँ पे आप फिर नहीं बच पाते। तो भगवान करे ये ना हो, इसलिए आप लोग ईस्ट, दूध, अंडे, दालें अच्छे से खाते रहें, ठीक है। Vitamin B twelve cyanocobalamin, cyanocobalamin मांस, अंडे, मछली, दही, ठीक है। और एनीमिया रोग हो जाता है, रक्त की कमी, ठीक है, बी ट्वेल्व, इसलिए हमें मांस, हालांकि लोग जो शाकाहारी नहीं खाएंगे ज़रूरी नहीं है, लेकिन मांस, मछली, अंडे से भी हमें कहीं ना कहीं फ़ायदा मिलता है। विटामिन सी, इससे कमी से होने वाला रोग स्कर्वी है, वैज्ञानिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल है। स्कर्वी से एस्कॉर्बिक अम्ल देखो, ठीक है। ये आंवला मुख्यतः खट्टे पदार्थ से मिलते हैं, आंवला खाएं, आम खाएं, हरी पत्तियां हैं, ठीक है, जो भी साइट्रस फल हैं, मतलब जहाँ से अम्ल मिलता है, जैसे आप इमली की बात करें, बेर की बात करें, यहाँ से विटामिन सी मिलता है। इसके बाद बात करें विटामिन डी की, कैल्सीफेरॉल, एर्गो कैल्सीफेरॉल, इसका नाम थोड़ा अजीब है, एर्गो कैल्सीफेरॉल या कैल्सीफेरॉल भी रहता है किसी किसी बुक में। कॉड लीवर आयल, सूर्य प्रकाश, अंडे। विटामिन डी मुख्य रूप से सूर्य के प्रकाश से मिलता है, इसीलिए कहते हैं सुबह टाइम हमको घूमना चाहिए, टहलना चाहिए। पेड़ पौधे को देखते हैं स्टूडेंट, यदि आप घर में रख लें, उस पर सूर्य का प्रकाश ना पड़े तो ऑटोमेटिक वो पीला हो जाता है। क्यों? क्योंकि प्यारे भाइयों वहाँ पे सूर्य की प्रकाश यानी विटामिन डी की कमी हो जाती है। हड्डियों में रोग उत्पन्न होता है मुख्य रूप से, धीरे धीरे आपके घुटने में दर्द हो जाएगा। Vitamin tocopherol, vitamin E tocopherol, ये wheat germ oil, cotton seed oil, cotton seed oil, पेशियां कमजोर हो जाती हैं, प्रजनन क्षमता में प्रभावित होता है। मतलब टोकोफेरॉल यानी विटामिन ई की कमी से प्रजनन क्षमता में कमी, कि किसी किसी के बच्चे है ना पैदा नहीं होते, तो यही कमी होता है। विटामिन के है फाइलोक्विनोन, हरी पत्तियां सब्जियां खानी चाहिए, खून में जमने में देरी हो जाता है। जैसे आपके रक्त का बहाव बहता रहता है स्टूडेंट, आप लोग जैसे छोटा सा चोट हो गया, किसी का ज़्यादा रक्त बह जाता है, उसे तो आकर थक्का बन जाता है, वहाँ पर तुरंत थक्का बनने का काम शुरू हो जाता है। लेकिन जहाँ पर विटामिन के की कमी होगी तो वहाँ पर स्टूडेंट देर से थक्का बनता है, इसलिए खून बहते रहता है, इससे हमको लॉस होता है, हमारे शरीर में कमजोरी आती है। तो आप लोग इन चीज़ों का ध्यान रखें। मुख्य रूप से क्या-क्या खाना है, सबसे पहली बात आपके पास क्या होना चाहिए, दूध, हरी सब्जियां, ये चीज़ तो बढ़िया। और सुबह सुबह सूर्य की प्रकाश आप लें, अपने जीवन को कंफर्ट बनाने के लिए, अपने जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए। हरी सब्जियां तो बिल्कुल यार कंपलसरी है। और जो मांसाहारी हैं तो बेहतरीन अंडे खाएं, मछली खाएं, है ना, मछली खाएं, वहाँ से भी एनर्जी बहुत मिलता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आज विटामिन्स के टॉपिक्स था और आशा और उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक्स आपको क्लियर हो गया होगा। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, जिनको भी इसका नोट डाउन करना है। और इसका नोट्स लेना है, हंड्रेड रुपये लगता है स्टूडेंट, एक सब्जेक्ट का पूरा आपको विधिवत नोट्स मिल जाएगा। आप लोग अच्छे से तैयारी भी कर सकते हैं नोट्स से एनुअल एग्जाम की। तो one subject one hundred rupees only. Please contact छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine, nine six eight five two nine nine one four nine पे कंटेक्ट कर सकते हैं, हंड्रेड रुपये में नोट्स ले सकते हैं। तो चलिए ये वीडियो हो जाता है समाप्त। आशा और उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।